तो दोस्तों आज है संडे और मैं फिर से हाजिर हूं आपके सामने एक नई Sunday Comment Box की वीडियो में। जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajguruji के साथ मुझसे सवाल पूछे हैं उन्हीं सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं, तो मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी राजगुरुजी और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. दोस्तों आपके सवालों के जवाब देने से पहले आप सबके लिए एक जरूरी सूचना। देखिए, कुछ एक ऐसे साथी हैं जिन्होंने एक जैसे ही सवाल पूछे हैं और कुछ एक ऐसे साथी हैं जिन्होंने ऐसे सवाल पूछे हैं जिन सवालों का जवाब मैं अपने चैनल पर किसी न किसी वीडियो के माध्यम से दे चुका हूं। अब जैसा आपका सवाल है चैनल पे विजिट कीजिएगा और संबंधित वीडियो वो आप देख लीजिएगा। अब दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ एक ऐसे साथी हैं जो हमारी वीडियो रेगुलर नहीं देखते हैं। अगर वीडियो भी रेगुलर देखते हैं तो वीडियो को कंप्लीट नहीं देखते हैं, वीडियो को स्किप कर देते हैं। इसी वजह से उनके दिमाग में सवाल आके खड़े हो जाते हैं। और हमेशा मेरी ये कोशिश रहती है कि मैं जब भी कोई वीडियो के माध्यम से आपको सूचना देता हूं तो किसी प्रकार का जो कंफ्यूज है वो आपके दिमाग में खड़ा ही नहीं हो। लेकिन फिर भी साथी कंफ्यूज हो जाते हैं, वही सवाल दोबारा पूछते हैं जो वीडियो के माध्यम से मैं जिनकी जानकारी वो दे चुका हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि एक बार अपना सवाल लिखने से पहले या कमेंट करने से पहले चैनल पे जरूर विजिट कीजिएगा और संबंधित वीडियो फाइंड आउट है वो आप कर लीजिएगा, आपको हर एक टॉपिक पे वीडियो वो मिल जाएगी। शायद आप समझ गए होंगे। चलिए अब आपके सवाल लेते हैं और देखते हैं कि किन किन साथी ने क्या क्या सवाल पूछे हैं। और आज के पहले साथी और जिनका नाम है राधे प्रजापत, और ये पूछते हैं कि सर जी आरटी प्राइवेट पोर्टल में मोहम्मद डॉट नहीं लगा रहा लग रहा है तो उसका सॉल्यूशन क्या है, कैसे भरें फॉर्म। तो राधे प्रजापत मैं आपको कहना चाहूंगा, देखिए पीएसपी पोर्टल पर आप डॉट है वो नहीं लगा सकते क्योंकि इसकी अनुमति नहीं होती है। पोर्टल को इस तरह से ही डेवलप किया है एनआईसी डिपार्टमेंट के द्वारा। अब डॉट की प्रॉब्लम है तो यार इसका तो मैं आपको कोई समाधान नहीं बता सकता, नहीं लगेगा। फिर भी कोशिश करते हैं एनआईसी तक ये समस्या है वो पहुंचाते हैं, देखते हैं कोई नया अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। और इसके अलावा आपका कोई दूसरा सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके संबंधित सवाल पूछ सकते हैं, वहां पर भी मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले वही हैं जो हर बार पूछते हैं और जिनका नाम है तुल्ला लीलो Ti-Amo। और दोस्तों इन्होंने पूछा है, सबसे पहले आपको नमस्कार सर जी। नमस्कार। और मेरा नाम का अर्थ सबको प्यार करने वाला है, आप टीजी बोल लीजिएगा। तो देखिए आज इन्होंने अपने नाम का खुलासा वो कर दिया है। इनका मतलब होता है, जो इनका नाम है इनका मतलब है प्यार करने वाला, यानी सबको प्यार करने वाला, सबको प्रेम करने वाला। और सच बात तो यही है कि आज मुझे इसका अर्थ है आज ही पता चला है, ये जो Ti-Amo है इसका मतलब होता है सबसे प्रेम करने वाला या सबसे प्यार करने वाला। क्योंकि आज ही मैंने इसको गूगल पे है वो सर्च किया था तो भैया इसकी एक लंबी चौड़ी कहानी मेरे सामने आई, तब मुझे एहसास हो गया हाँ ये साथी हैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रहे हैं। और सच बात तो ये है कि मुझे इस बारे में पहले नहीं पता था। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आज आपने मुझे एक नई चीज है वो सिखाई है। चलिए इनका सवाल लेते हैं और पूछते हैं कि मेरा सवाल ये है सर, विद्यालय प्रोफाइल में विद्यालय में कक्षावार वर्तमान नामांकन एवं वार्षिक शुल्क की स्थिति, विद्यालय में कार्यरत कार्मिकों की संख्या अपडेट कब होगी सर, क्योंकि ये संख्या प्रोफाइल व्यू में तो पुरानी आ रही है। फीस अपडेट का भी कोई उपाय बताए। तो फीस अपडेट की बात करें तो भैया इसका कोई उपाय नहीं है। मैंने बहुत बार इसके बारे में आपको जानकारी दी है, क्योंकि जब तक पोर्टल अनलॉक नहीं होगा तब तक पोर्टल पर हम अपने स्कूल की जो फीस है वो अपडेट ही नहीं कर सकते। इस बात को आपको ध्यान रखना है। और साथियों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको लेके आप बार बार सवाल मुझसे नहीं करें, क्योंकि बहुत बार इसके बारे में मैं जानकारी दे चुका हूं। पोर्टल अनलॉक होगा तो जरूर जानकारी दूंगा। बाकी रही यहाँ पे प्रोफाइल की बात, तो यहाँ पे देखिए जो कर्मचारियों की डिटेल है, चाहो तो आप फिलहाल भर भी सकते हो अगर पोर्टल पे भरी जा रही है तो। अगर नहीं भरी जा रही तो जैसे ही सेशन शुरू होगा तब भी आप भर सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो आरटी वाले जो एडमिशन है तो प्रोफाइल को लॉक करने से ही मतलब है, बाकी डेटा से कोई मतलब नहीं। जहां पे आपकी स्कूल का एड्रेस पते से ही मतलब है, इस बात को आप समझ लीजिएगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं ऋषभ सक्सेना, और ये पूछते हैं कि सर यूडाइस की प्रोफाइल कैसे भरनी है, यूडाइस कैसे भरें, यूडाइस की लास्ट डेट क्या है उसके बारे में बताइए। इस बार यूडाइस बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही है। तो ऋषभ सक्सेना आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, जब तक ये राजगुरु जी आपके साथ है आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत है वो नहीं आने देगा। आप थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। प्रोफाइल अपडेट करने का सिंपल सा तरीका है, यूडाइस प्लस की वेबसाइट पे विजिट कीजिएगा, डाइस कोड से लॉगिन कर लीजिएगा, प्रोफाइल अपडेट है वो कर लीजिएगा। हाँ, फिलहाल यहाँ पे जो डीसीएफ है 2021-22 की भी स्टार्ट हो गई है, जल्दी इसके बारे में वीडियो आने वाला, आप थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। और वैसे आप लास्ट ईयर का जो वीडियो वो भी दे सकते हो, क्योंकि जो प्रोसेस है वो सेम की सेम है, कोई अलग नहीं है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं रामेश्वर लाल सैनी, और ये पूछते हैं कि सर जी सरकारी स्कूल के शाला दर्पण पोर्टल पर परीक्षा परिणाम अपलोड होता है, इस कारण सरकारी विद्यालय को एक्सेल शीट तैयार नहीं करनी पड़ती है, जबकि पोर्टल से निकल जाती है। आप विभाग को अवगत कराएं कि व्यवस्था हमारे पोर्टल पर भी हो। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए कहना चाहूंगा मैं, यहाँ पे जो रामेश्वर लाल सैनी है भाई साहब, देखिए ये बिल्कुल आप सही बात बोल रहे हो। देखिए सरकार को जितना डाटा प्राइवेट स्कूलों से चाहिए उतनी ही व्यवस्था हमें यहाँ पे दे रखी है। और गवर्नमेंट स्कूल का जो शाला दर्पण पोर्टल है तो वहां पर हर एक चीज आपको देखने को मिल जाएगी। कोई भी चीज है यहाँ पे कर्मचारी को मैनुअली हाथ से नहीं करनी पड़ेगी, बस पोर्टल पे जाओ, क्लिक करो, चाहे वो स्टूडेंट का सर्टिफिकेट हो, चरित्र प्रमाण पत्र हो, किसी भी प्रकार का कोई सर्टिफिकेट या रिजल्ट कुछ भी क्यों ना हो, तुरंत वन क्लिक के साथ उपलब्ध हो जाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पे नहीं होती है पीएसपी पोर्टल पे, क्योंकि गवर्नमेंट को इसकी जरूरत ही नहीं है। गवर्नमेंट को जरूरत है केवल स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को लेके, वो हमसे मांगे रहे। बाकी बात करेंगे, क्योंकि इस बारे में मैंने पहले भी कहा था, उनको सूचना दी थी, लेकिन अभी तक कोई संज्ञान नहीं लिया है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं अमजद अंसारी, और ये पूछते हैं कि सर नॉन बोर्ड ना एग्जाम कब तक करवाना है और न्यू सेशन कब से शुरू होगा। तो अमजद अंसारी मैं आपको कहना चाहूंगा इस बारे में तो यार मैं काफी पहले वीडियो के माध्यम से जानकारी वो दे चुका हूं Yearly Exam को लेकर के। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जाके देख लीजिएगा। फिर भी आपकी जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूं कि 28 अप्रैल से लेकर 11 मई तक तो है जो होम एग्जाम है वो चलने वाली है होम क्लास की, और उसके बाद नया सेशन वो कब से शुरू होगा इसके बारे में कोई स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं है। अगर शिविरा पंचांग की बात करें तो भैया वो तो मामला ही खत्म हो गया, क्योंकि 30 अप्रैल तक को सारा काम कंप्लीट करवाना था, लेकिन अभी तो 28 अप्रैल से एग्जाम चल रहे हैं। नए अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। चलिए अगले साथी हैं सुमित चौधरी बिल्लू, ये पूछते हैं कि सर यदि हम अभी कक्षा प्रथम में किसी बच्चे का एडमिशन लें और वह अगर रिजल्ट आने के बाद प्रमोट होकर क्लास सेकंड में चला जाएगा तो फिर कक्षा प्रथम में कौन बचेगा? कोई नहीं बचेगा यार, नए एडमिशन आएंगे। अगर आपके स्कूल में पूर्व प्राथमिक यानी डबल पी फाइव प्लस है तो वो बच्चे प्रमोट होकर फर्स्ट में आ जाएंगे। अगर वो है ही नहीं, डायरेक्ट फर्स्ट क्लास से आपने स्कूल स्टार्ट कर रखी है और बच्चे नेक्स्ट क्लास में चले जाते हैं, तो फिर तो आपको नया एडमिशन लेना पड़ेगा। वही जो बच्चे हैं बचेंगे और उसी के आधार पर आरटी एडमिशन हम आपको लेने पड़ेंगे। शायद आप समझ गए होंगे। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं जिया शनि, और ये पूछते हैं कि सर आपसे निवेदन है कि आप एक्सेल सीट में डाटा फीडिंग पर स्टेप बाय स्टेप एक वीडियो बनाए 9 और 11 प्लीज। जिया शनि मैं आपको कहना चाहूंगा बिल्कुल इसके बारे में बनाऊंगा, क्योंकि फिलहाल यहाँ पे जो डिपार्टमेंटली एक्सेल सीट जारी की गई तो, तो अब की बार हम सबको उल्लू है वो बना दिया। जो एक्सेल सीट है वो आधी अधूरी है, काफी उसमें एरर है। हम उन एक्सेल सीट को अपडेट करेंगे और आपके लिए एक नई एक्सेल सीट वो तैयार करेंगे। लेकिन यार इसके लिए थोड़ा सा मुझे टाइम वो चाहिए, क्योंकि यार इन दिनों में मैं थोड़ा सा बिजी हूं। आप टेंशन नहीं लेना, क्योंकि अगर गवर्नमेंट चाहेगी कि आपका रिजल्ट जमा करवाना है तो वो कोई ना कोई उपाय वो जरूर सूझेगी, और हो सकता है कि फ्री में भी वो आपको जो एक्सेल सीट है वो मिल जाए, और उससे पहले हमारे भी है वो मिल जाए। उन एक्सेल सीट को अपन अपडेट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। नए अपडेट के बारे में आपको जरूर जानकारी दूंगा। चलिए अभी सवालों का सिलसिला पूरा हो गया और मैं आशा रखता हूं कि शायद आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक करना और शेयर कर देना। अगर आप भी ये चाहते हो कि आने वाली Sunday Comment Box की वीडियो के अंदर मैं आपके सवाल को शामिल करूं, तो जब भी आप अपना सवाल लिखो या कमेंट करो तो हमेशा हैशटैग BoloRajguruji के साथ है वो अपना सवाल वो लिखा करो, ताकि आपके सवाल को उठा लूं और आने वाले Sunday Comment Box की वीडियो में मैं उसको शामिल है वो कर लूं। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब वो जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।